हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम यूपीएसआई के डाटा को एनालिसिस करेंगे और जो rankiq पर डाटा है उसके आधार पर हम चेक करेंगे कि 100 प्लस वाले कितने स्टूडेंट हो गए हैं अभी अभी तक, ठीक है। लगभग 20,500 स्टूडेंट्स ने वहाँ पर जो है अपना अपनी रैंक चेक कर ली, मतलब वहाँ पर ऐड हो चुके हैं। तो उन 20,500 प्लस में से 100 प्लस वाले कितने हैं, 110 प्लस वाले कितने हैं, 120 प्लस वाले कितने हैं, वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और दूसरी बात ये कि 12 नवंबर को जिसका एग्ज़ाम था या सभी बच्चों के लिए है, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में कुछ बताने वाला हूं और आप सुन करके चौंक जाओगे, ठीक है। बिल्कुल यार, एक मतलब डिफरेंट चीज़ आपको देखने को मिलेगी। इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखना, मैं आप, आगे आपको वो चीज़ें बताऊंगा, ठीक है, कि क्या चीज़ हुई है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर जो है 102 जो है क्वेश्चंस के मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, एससी कैटेगरी है और यहाँ पर जो है लगभग 20,680 लोगों ने यहाँ पर जो है ऐड हो चुके हैं अपने जो है सीट्स, मार्कशीट जो है शेयर की है, आंसर की, ठीक है। तो उसमें जो है 102 से ज़्यादा जो है करने वाले, क्वेश्चंस करने वाले बारह हज़ार सात सौ चौवन स्टूडेंट हो चुके हैं। देखिए एंड तक ध्यान से देखना है, डिमोटिवेट बिल्कुल नहीं होना, यहाँ पर बिल्कुल भी इस डाटा से बिल्कुल डरना नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं डरना अभी, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का चक्कर आ, आएगा, ठीक है भाई। रिजल्ट का वेट करो, ठीक है। कट ऑफ बताऊंगा एंड में, इतनी है तो आप बिल्कुल रनिंग के लिए लगे रहो, इस डाटा को आप भूल जाओ, ठीक है। खाली मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि 102 वाले अभी कितने स्टूडेंट हो चुके हैं, ठीक है। तो 12,700 और ये नॉर्मलाइजेशन के बाद इतना हो चुका है। कैटेगरी वाइज 2322 में से 599 यहाँ पर आ रही है, ठीक है, और ये शिफ्ट का है। ओके, आगे देखते हैं। ये आपका 110 क्वेश्चन वाले स्टूडेंट का डेटा है, ठीक है। तो यहाँ पर 20,676 में से 8,273 स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने 110 क्वेश्चन से ज़्यादा ही स्कोर किया है, ठीक है, ये आप देख सकते हो। और shift, sorry category wise SC category में 318 रैंक है, ठीक है, 2321 में से। ओके, आगे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये जो है आपका 109 क्वेश्चन, 109 क्वेश्चन है, ठीक है, और रैंक कितनी है टोटल ओवरऑल 8490, यानी 8490। लेकिन ये उन्नीस हज़ार छः सौ बयासी में से है, ठीक है, लगभग बीस हज़ार मान चल, मान के चल सकते हैं। तो ये रैंक कितनी है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं रैंक जो नॉर्मलाइजेशन से पहले कितनी है, चौरासी सौ नब्बे यानी आठ हज़ार चार सौ नब्बे। लेकिन भाई साहब नॉर्मलाइजेशन के बाद देखिए यहाँ पर चार हज़ार दो सौ अड़तालीस रैंक, कितना डिफरेंट आया। यहाँ पर कह सकते हैं कि इस वाली जो शिफ्ट है, ये जो शिफ्ट है, इसमें बच्चों ने बहुत कम स्कोर किया है। और ये आपको जान करके हैरानी होगी कि ये शिफ्ट कौन सी है। तो मैंने पता किया है तो 12 नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट, 12 नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट है ये। इसमें बच्चों ने बहुत कम जो है स्कोर किया है, ठीक है। भले ही एग्ज़ाम भाई कितना ही ईजी लग रहा हो किसी को, ठीक है, बोल रहे थे ना कि बहुत ईजी बहुत ईजी है, लेकिन नॉर्मलाइजेशन का जो फ़ायदा और नुकसान होगा वो होगा एवरेज मार्क्स से, है ना। मार्क मतलब एवरेज मार्क्स कितने हैं उस शिफ्ट में, ठीक है। तो यहाँ पर वही डेटा देखने को मिल रहा है कि कहीं ना कहीं जो पहला एग्ज़ाम हुआ था बारह नवंबर के, के डेट में, तो कहीं ना कहीं उसमें ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाए हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं एक सौ नौ क्वेश्चन यहाँ पर सही है और जो रैंक है नॉर्मलाइजेशन के बाद बयालीस सौ अड़तालीस। तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपके, आप जनरल कैटेगरी में हो और आपके हंड्रेड प्लस क्वेश्चन हैं, ठीक है, तो भाई आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप रेस कर सकते हो रनिंग, ठीक है, आप थोड़े थोड़ा रनिंग करते रहें, ठीक है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में अभी ऊपर नीचे चीज़ें होने वाली है। अब देखिए 109 में बयालीस सौ अड़तालीस रैंक है और यहीं पर 110 में जो है 8000 से भी ऊपर रैंक, ठीक है, 8000 से भी ऊपर रैंक। तो यहाँ पर देख सकते हैं शिफ्ट का कितना डिफरेंट यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो घबराने की किसी को भी ज़रूरत नहीं है, किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर 100 प्लस में हो जनरल में, ठीक है, तो रनिंग करें, और पचानवे प्लस ओबीसी में हो तो रनिंग, पचानवे छियानवे क्वेश्चन, ठीक है, तो रनिंग कर सकते हो भाई, ठीक है। और एससी वही नब्बे पचानवे, ठीक है। और गर्ल्स जो है क्वालिफाइड है अगर आप चारों सब्जेक्ट में प्लस ओवरऑल कट ऑफ, ठीक है, तो आप रनिंग के लिए जो है तैयारी करें। तो इस डेटा से घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। हालांकि ये डेटा बिल्कुल एक्यूरेट है, लेकिन अभी भाई नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम है ना, वो भी तो है ना, ठीक है, उसमें ऊपर नीचे चीज़ें होगी। तो ये डेटा बिल्कुल एक्यूरेट है, बिल्कुल सही है, लेकिन अभी आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। और अभी आप जो क्वेश्चन मैंने जितने बताए उसके हिसाब से आप अपनी रनिंग की तैयारी कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए आज का अपडेट ये इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में। और इसी के साथ, और दूसरी बात, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आज मैंने एक लेक्चर डाला है लगभग डेढ़ घंटे का, ठीक है, तो वो आपका स्टैटिक जीके का है और उसमें मैंने द एम की बुक जो है कवर की है, ठीक है, कंप्लीट वो पार्ट आर्ट एंड कल्चर वाला चैप्टर कंप्लीट किया है। वन लाइनर क्वेश्चन है, तो एक बार आप उसको देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि उस उतनी वीडियो में से, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर में से एक शिफ्ट में कम उसी इसमें से तीन क्वेश्चन देखने को मिले थे, ठीक है, एक ही शिफ्ट में तीन क्वेश्चन जीएस के। ओके, तो आप देख सकते हैं एक बार जा कर के। और चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.